भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क कार्य समूह एफडब्ल्यूजी की चौथी और अंतिम बैठक 18 सितंबर को प्रदेश के नवा रायपुर में आयोजित हुई। बैठक के पहले दिन की अध्यक्षता भारत सरकार के वित्त मंत्रालय की सलाहकार श्रीमती चांदनी रैना और एच एम ट्रेजरी ब्रिटेन की मुख्य आर्थिक सलाहकार श्रीमती सेम बैकेट ने की। बैठक के पहले दिन नवीनतम वैश्विक आर्थिक दृष्टिकोण और प्रमुख आर्थिक मुद्दों की नीतियों पर चर्चा हुई। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के विशेषज्ञों ने वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को प्रभावित करने वाले बाहरी तथ्यों के बारे में भी प्रस्तुति दी। जी ट्वेंटी में शामिल विभिन्न प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों को पुरखौती मुक्तांगन का भ्रमण कराया गया, जहां वे छत्तीसगढ़ की कला संस्कृति से रूबरू हुए। छत्तीसगढ़ी संस्कृति के तहत जनजाति जीवन शैली, छत्तीसगढ़ के पारंपरिक लोक नृत्य, लोक कला, बस्तर दशहरा, आमचो गांव आदि देखकर डेलीगेट्स अभिभूत हो गए। नवा रायपुर सेक्टर 24 में जी ट्वेंटी को यादगार बनाने के लिए जी ट्वेंटी वाटिका तैयार की गई है। जी ट्वेंटी बैठक के पहले दिन इस गार्डन में पैंसठ अलग अलग प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने पौधरोपण किया। एनटीपीसी कार्यालय के समीप स्थित एकात्म पथ पर ओवल शेप का गार्डन तैयार किया गया है। इस गार्डन में फॉक्सटेल, मौलश्री, सीता अशोक, कचनार, African tulip tree, pink पोई और ट्री ऑफ गोल्ड पौधे लगाए गए हैं। जी ट्वेंटी बैठक के पहले दिन के तीसरे सत्र में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के विशेषज्ञों द्वारा जानकारी दी गई। विशेषज्ञों के व्याख्यान के बाद सदस्य देशों के लिए खुले सत्र का आयोजन भी किया गया। इसके बाद ब्रिटेन की अध्यक्षता में फ्रांस, जापान और मैक्सिको के विशेषज्ञों ने संबंधित विषय पर अपनी प्रस्तुति दी। दो दिवसीय बैठक के दूसरे और समापन वाले दिन मजबूत, टिकाऊ, संतुलित और समावेशी विकास पर चर्चा का आयोजन किया गया। इसमें ब्रिटेन की अध्यक्षता में अर्जेंटीना, इंडोनेशिया आदि देशों के विशेषज्ञों द्वारा जानकारी प्रदान की गई।